नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय में शिक्षा, this is Amin from BTH brother. तो दोस्तों, इसमें हम लोग देखने वाले हैं जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से 50 मार्क्स हिंदी का जो एग्ज़ाम होने वाला है, जिसे नॉन हिंदी कहते हैं, उसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसमें देखेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखिए, धर्मवीर भारती से है। जो है धर्मवीर भारती का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों धर्मवीर भारती का जन्म जो हुआ था 1926 में हुआ था। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो एम I L Hindi का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का क्लास हुआ है उसको भी आप लोग ज़रूर जाके देखिएगा, क्योंकि सिलेबस सेम ही रहता है। एक दो चैप्टर जो है, दो चैप्टर इसमें एक्स्ट्रा है तो उस चैप्टर को हम इसमें क्लियर कर देंगे, लेकिन बाकी जो सब चैप्टर है सिलेबस सेम ही होता है। तो उसका जो एम I L Hindi का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बना है उसको आप लोग ज़रूर जाकर देखिएगा, और मॉडल पेपर भी जो बन गया है उसको भी आप लोग ज़रूर जाकर देखिएगा। दो नंबर देखिए कह रहा है ठंडा लोहा शीर्षक काव्य संग्रह के रचनाकार है। तो कौन है ठंडा लोहा शीर्षक काव्य या जो है क्या है ठंडा लोहा, इस तरह भी पूछ सकता है ठंडा लोहा क्या है, तो काव्य संग्रह है। तो ठंडा लोहा क्या है, काव्य संग्रह, इसके रचनाकार कौन है, तो धर्मवीर भारती है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। तीन देखिए, देखिए दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तीन नंबर देखिए कह रहा है महाभारत की कथा पर आधारित भारती के काव्य नाटक का शीर्षक है। तो कौन सा काव्य नाटक का शीर्षक है महाभारत की कथा पर? देखिए महाभारत की कथा पर आधारित जो है कौन सी आधारित काव्य नाटक है, नाटक है, तो कौन है, अंधा युग है। करेक्ट आंसर आपका। इस तरह भी क्वेश्चन पूछा, भारत की महाभारत की कथा पर आधारित कौन सी काव्य नाटक है, तो अंधा युग है। किसके द्वारा लिखा गया है, तो भारती के द्वारा लिखा गया है, यानी धर्मवीर भारती के द्वारा। चलिए आगे क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि धर्मवीर भारती किस प्रसिद्ध साप्ताहिक हिंदी पत्रिका के संपादक थे? तो यह जो थे धर्म युग जो पत्रिका थी, हिंदी पत्रिका। और अगर पूछा जाए धर्म युग कैसी कौन सी पत्रिका थी, तो हिंदी पत्रिका थी। किसके द्वारा यह पर, संपादन किया गया यानी संपादित किया गया था, तो धर्मवीर भारती के द्वारा किया गया था, जो धर्म युग के जिसका नाम है। पाँच नंबर देखिए कह रहा है कविता और कल्पना शीर्षक कविता में कालिदास की किस रचना का संदर्भ आया है? तो कालिदास की कौन सी रचना का संदर्भ आया था कवि और कल्पना में? आपका करेक्ट आंसर पाँच का सी हो जाएगा, मेघदूत।
आगे क्वेश्चन देखिए, देखिए दोस्तों जो एग्ज़ाम एम I L Hindi का हो, हो गया है उसका जो एक जो क्वेश्चन को आंसर आप लोगों के बीच यानी उसका आंसर दे दिया गया है, तो उसको भी आप लोग पचास मार्क्स के हिंदी वाले जिनका नॉन हिंदी है उसको भी आप लोग जरूर जाके देखिएगा, क्योंकि एक दो क्वेश्चन यानी दो तीन क्वेश्चन तो जरूर उसी उसी में से रहेगा, तो उसको आप तो जरूर देखिएगा। पाँच देखिए, छः नंबर का रहा है साझा का बादल यानी साँझ का बादल शीर्षक कविता के रचनाकार कौन है? तो यह जो है धर्मवीर भारतीय। साँझ का बादल जो है क्या है? यह कविता है जो जिसकी रचनाकार कौन है? धर्मवीर भारती। आगे देखते हैं सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है यहाँ मनुष्य को मनुष्य मानना गुनाह है, किस कवि की पंक्ति है? तो यह जो है धर्मवीर भारती की है, यानी यहाँ मनुष्य की मनुष्य मानना गुनाह है, किस कवि की पंक्ति है? धर्मवीर भारती की पंक्ति है। आठ नंबर देखिएगा धर्मवीर भारत यानी भारती किस वाद से संबंध कवि है? तो आठ का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, नई कविता। धर्मवीर भारती द्वारा कौन से वाद है? तो नई कविता के द्वारा जो है संबंध है, यानी नई कविता जो है एक इनका रचनाकार है धर्मवीर भारती का, उसी से संबंध है। नौ देखिए कह रहा है धर्मवीर भारती का जन्म कहाँ हुआ था? यह इम्पोर्टेंट बहुत बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो धर्मवीर भारती का जन्म जो हुआ था इलाहाबाद में हुआ था। दस नंबर देखिए कह रहा है धर्मवीर भारती धर्म युग साप्ताहिक के संपादक कब हुए? तो कब हुए थे? दस का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ साठ में हुए थे। देखिए दोस्तों ऐसे ही आप लोगों को क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा। आगे भी क्वेश्चन तीन बजे यानी शाम समय तीन बजे दोपहर समय आप लोगों को मिलेगा ग्यारह, ऐसा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो नॉन हिंदी के लिए। ग्यारह देखिए कह रहा है धर्मवीर भारती को पद्मश्री की उपाधि कब मिली थी? तो ग्यारह का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ बहत्तर में धर्मवीर भारती को पद्मश्री की उपाधि मिली थी। बारह देखिए कह रहा है गुनाहों का देवता क्या है? तो गुनाहों का देवता जो है यह धर गुनाहों का देवता किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया है। यह क्या है? तो यह जो है उपन्यास है। चलिए कुछ इनकी रचनाएं जान लेते हैं। धर्मवीर भारती से जो रचना इम्पोर्टेंट है पूछता है उसी से हम लोग जानते हैं। जो कविता इन्होंने लिखे हैं, ठंडा लोहा जो लिखे हैं कविता ही है। अगर कविता जो अगर पूछा जाए कि ठंडा लोहा क्या है तो कविता है। सात गीत वर्ष क्या है तो यह जो है कविता है। कनुप्रिया जो प्रबंध कविता है यह भी क्या है? कनुप्रिया कविता है।
आगे देखते हैं काव्य नाटक। तो काव्य नाटक क्या है दोस्तों? यह जो है अंधा युग, अंधा युग जो रचनाकार हैं धर्मवीर भारती का, वह कौन सी नाटक, यह जो है काव्य नाटक है। आगे देखिए, यानी मुर्दों का गांव, चांद और टूटे हुए लोग, बंद बंद गली का आखिरी मकान, यह जो है क्या है? कहानी संकलन है। किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा। यह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस सबको देख लीजिएगा। उपन्यास भी लिखे हैं धर्मवीर भारती, तो उपन्यास का नाम क्या क्या है? गुनाहों का देवता जो है उपन्यास है, सूरज का सातवां घोड़ा यह भी उपन्यास है, ग्यारह सपनों का देश जो है उपन्यास है। दोस्तों ऐसे ही पूछता है कि सूरज का सातवां घोड़ा क्या है, काव्य नाटक, कहानी संकलन, उपन्यास या एकांकी, तो आप लोग ऑप्शन उपन्यास लगाइएगा। उसी प्रकार एकांकी देखिए, इन्होंने एकांकी जो लिखे हैं धर्मवीर भारती द्वारा, नदी प्यासी थी, यानी नदी प्यासी थी जो लिखा गया है, एक यह कौन सी रचना एकांकी है, किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती। निबंध भी इनके द्वारा रचना किया गया है। निबंध का नाम क्या है? ठेले पर हिमालय, यह किसका निबंध है? तो धर्मवीर भारती का है। पश्यंती यह भी निबंध है, क्या है? निबंध, यह किसका रचनाकार है? तो धर्मवीर भारती का। कहनी अनकहनी जो है यह क्या है? निबंध ही है, जो किसके द्वारा लिखा गया है? यह धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया है। इसको भी देख देख लीजिएगा दोस्तों। अब देखिए आगे कर रहा है रिपोर्ताजक, यानी रिपोर्ताज भी लिखा गया है, जिस कौन कौन से? मुक्त क्षेत्र, युद्ध क्षेत्र, यह जो है धर्मवीर भारती द्वारा लिखा गया है, रिपोर्ताज है। समीक्षा, समीक्षा भी, समीक्षा भी लिखे हैं जिसका नाम है प्रगतिवाद एक समीक्षा, मानव मूल्य और साहित्य, यह सब समीक्षा है। किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा। सिद्ध साहित्य शोध प्रबंध जिसे कहते हैं, सिद्ध साहित्य को शोध प्रबंध भी कहीं कहीं मिलता है, यह भी क्या है? समीक्षा है। किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा। अनुवाद भी लिखे गए, अनुवाद भी धर्मवीर भारती द्वारा लिखा गया है। तो अनुवाद का कौन कौन सा नाम है? ऑस्कर वाइल्ड की कहानियाँ देशांतर, देशांतर और ऑस्कर वाइल्ड की कहानियाँ जो है क्या है? अनुवाद है। किसके द्वारा लिखा गया है? धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया है। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों, देशांतर किसके द्वारा लिखा गया है और यह क्या है? अगर पूछा जाए यह क्या है, अनुवाद है, समीक्षा है, रिपोर्ट या निबंध है, तो अनुवाद होगा। अगर पूछा जाए कि किसके द्वारा लिखा गया है तो धर्मवीर भारती के द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा वीडियो? अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। देखिए दोस्तों, हम बार बार बताते हैं कि जो exam M I L Hindi का एग्ज़ाम हो गया है उसका क्वेश्चन भी आप लोग जरूर देख कर जाइएगा। जो मेरे चैनल पर हो चुका है, पूरा चार सीटिंग में हुआ था, चार सीटिंग का भी पूरा हो चुका है, उसको आप लोग एक एक बार जरूर देख कर जाइएगा, क्योंकि उसमें से भी क्वेश्चन रहता है, सिलेबस सेम ही रहता है। इससे पहले जो हुआ था एग्ज़ाम जिसका सिलेबस सेम था, उसमें से क्वेश्चन टकराया था, तो इसलिए हम कह रहे हैं उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।